सो फाइनली गाइस, क्या आप लोग भी पेटीएम का इस्तेमाल करते हैं? तो आपके पेटीएम पर पोस्ट पेड का ऑप्शन नहीं शो हो रहा है। देखिए, बैलेंस का शो हो रहा है, स्कैन का शो हो रहा है, टू का शो हो रहा है, उसके साथ लिंक का शो हो रहा है, यहाँ पर सारे ऑप्शन शो हो रहे हैं, मोबाइल रिचार्ज का भी शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर Paytm postpaid का जो ऑप्शन था उसको रिमूव कर दिया गया है। तो अब यहाँ पर Paytm postpaid को आप किस तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे, किस तरीके से Paytm postpaid के ऑप्शन को ला पाएंगे, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे और इसको किस लिए रिमूव किया गया है उसके बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो देख सकते हैं मेरे दोस्त, यहाँ पर हम पेटीएम का इस्तेमाल कर रहे हैं और यहाँ पर आपको करना क्या होगा। सबसे पहले देखिए, बहुत सारे लोगों को रिचार्ज के बगल में रिचार्ज करना पड़ता था तो, तो Paytm postpaid का भी इस्तेमाल करते थे। कई बार यहाँ पर लोगों को ट्रांसफ़र करना होता है तब भी आप उसका इस्तेमाल करते ही थे। तो यहाँ पर देखिए, हम आपको बताते हैं कि आप इसको ठीक कैसे करेंगे। तो देखिए, हो सकता है आपको इस तरह की प्रॉब्लम का सामना करने के लिए मिल रहा हो। तो अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम मिल रही है तो सबसे पहले आप लोग जाइएगा अपने प्ले स्टोर के अंदर, और प्ले स्टोर के अंदर आने के बाद यहाँ पर आप लोग पेटीएम एप्लीकेशन को सर्च कर लीजिएगा। आप लोग जब अपडेट नहीं करते हैं ना तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम का सामना करने के लिए मिलता है। अभी देखिए, हमारी एप्लीकेशन प्रॉपर तरीके से अपडेट है तो हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लिखेंगे P O S T post paid, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आ जाएगा। देखिए, ये काफ़ी सारे ऑप्शन आपके सामने आ चुके हैं, पोस्ट पेड, मोबाइल पोस्ट पेड, जो भी आपको ओपन करना है, यूज करना है, आप उसका इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं। और उसके साथ यहाँ पर आप लोग देखेंगे, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर सभी तरीके, सभी प्रकार की सिमें में पोस्ट पेड का रिचार्ज कर सकते हैं। तो यही एक तरीका है जिससे आप पोस्ट पेड का यूज कर सकते हैं। यहाँ से क्यों इसलिए रिमूव किया गया है, अभी किसी को कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है कि आखिरकार यहाँ से रिमूव क्यों किया गया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।